और पूरू डिप्टी सीम ते जस्वी यादों की जन विश्वास यात्रा को लेकरके पूरू मंत्री ललत यादों ने कहा कि उनकी यात्रा सफल हुगी महा गठ बंधन 2024 में भी लोकसवा सीटों पर जीत दर्ज करेगा तुमई उन्होंने डिप्टी सीम विजए सिन्हा पर भी जमकर निशाना साथा ललत यादों ने कहा मेरे विभाग में कोई गड़वडी नहीं हुई है नल जल कार जो भी हुआ है कैबिनिट की मंजूरी के बा करें लेकिन उसी 17 महीने के उपने हम भी मंतरी रहते हैं जिस सबाल का हम सूने है आप प्रस्ण मंतरी जी का सवाल है हम समिक्षा करेंगे और समिक्षा के उपरा तो अभी तो टेंडर हुआ ही है निस्पादन भी नहीं हुआ है तीसमें कोई गरभरी का कहा सवल होता है के इसे सवागत्री हैं उस विभाग की बात आपको सिथिया सबस्त कर दिये यह अभी टेंडर का प्रोसेस है अभी निश्वादन भी नहीं हुआ यह दिनिसवादन में कोई घरबरी होथी तो हम भी मंफरी रहते तो मुल्ण दर्दे तो जास करते चार्वाइन से डर नहीं है अगर कुछ वैसा होगा तो इसमें मंतरी का कोई भूमका इन नहीं है यह बिभाग का काम है और टेनरिंग से होता है तो इसमें मंतरी की भूमका का है जो जाच से हम डरे यार जाच का हम स्वागत करें अखरी सवाल है तेश्वी अरवाद से यात्रा पर निकले हैं और दस दिनों की यात्रा है कितना उमीद है कितना सफल होंगे तेश्चित रूप से तेश्वी जी को बिहार के लोग देख रहे हैं और जिस तरह से बिहार में घटना कर्म हो रहा है जिस तरह से बीजेपी का भी असपस्ट हो जाएगी। तेश्वी यादव के यात्रा पर कहा कि तेश्वी यादव की यात्रा सफल होगी और लोग सभा में 40 सीटों में सबसे अधिक सीट जो हैं वो आरजेडी कियाएगी वीडियो जनली सतिन कुमार के साथ उतकष न्यूज नेशन पटना